तो चलो money in the bank की शो के लिए ऑलरेडी बहुत सारी बैंगर चीजें कंफर्म हुई हैं, लेकिन समर स्लैम के अंदर भी एक massive multi man match W W plan कर रही, कौन कौन से पार्टिसिपेंट होंगे और भी कुछ UPDATES आई हैं सामने। अब रिसेंट टाइम में लोगन पॉल ने भी अपनी सरप्राइज जो एंट्री है वो अनाउंस की है money in the bank के मैच के अंदर, तो क्या वो लैडर मैच जीत सकते हैं? डब्ल्यू डब्ल्यू के पास में कुछ और प्लान थे वैसे सेथ रॉलिंस के लिए रिसेंटली रॉ में, लेकिन विंस मैकमैहन ने आखिरी टाइम में किए हैं प्लान चेंज। क्या Dominik Mysterio को जो बूज मिली रिसेंटली रॉ के एडिशन के अंदर वो फेक थी? एंड और भी कुछ UPDATES तुम्हें जानने के लिए मिलेंगी इस वीडियो के अंदर। So without wasting any time let's begin this video. लेकिन पहले वीडियो को पहले शुरू करने वाला हूं हमारे visionary current world heavyweight champion Seth Rollins के साथ में। Seth Rollins recently Monday Night Raw के एडिशन की ओपनिंग के अंदर वैसे एक ओपन चैलेंज देने वाले थे, लेकिन उल्टा उनकी जमकर कुटाई एंड पिटाई होती हुई नजर आए फिन बैलर के हाथों। एंड भाई फिन बैलर मतलब क्या गजब का मारा यार सेथ रॉलिंस को। इवन असॉल्ट करते करते वो उन्हें बैक स्टेज तक ले गए थे और जमकर कुटाई करने के बाद जो फिन बैलर है उसके बाद उन्होंने एक सेगमेंट भी कट किया था। अब देखो पहली बात बताया जा रहा है कि यहाँ पर चेंज किया गया था, वरना जो ओरिजिनल अपोनेंट है सेथ रॉलिंस के वो हमारे टोमासो चांपा होने वाले थे, जिन्होंने रिटर्न किया मंडे नाइट रॉ के एडिशन के अंदर और उन्होंने आके सर you know miss का आमना सामना किया। इवन चांपा का जो पुराना थीम सॉन्ग है वो भी यहाँ पर रिटर्न कर चुका था और क्राउड की तरफ से उन्हें भी अच्छा खासा रिएक्शन मिलता है इस पूरे मैच के दौरान में, और उनकी रिटर्निंग मैच के अंदर विक्ट्री भी हो गई थी। वरना ओरिजिनली सेथ रॉलिंस वर्सेस जो चांपा का मैच है वो हमें दिखाई देता है शो की ओपनिंग के अंदर। अच्छा भी चेंजेस किए किसने, बताया जा रहा है विंसेंट कैनेडी मैकमैहन। जी हाँ भैया, हमारे विंस ने ही सारे चेंजेस किए हैं। और चेंज पता है कब हुआ है? जब मंडे नाइट रॉ को एयर ऑन होने में सिर्फ तीस मिनट बाकी रह गए थे, अचानक विंस ने कहा कि नहीं नहीं यार ना, सेथ रॉलिंस ओपन चैलेंज नहीं देगा, बल्कि फिन बैलर अटैक करेगा सेथ रॉलिंस के ऊपर और चैंपा को हम लोग किसी और मैच में डाल देंगे। रीजन बिहाइंड is क्योंकि विंस मैकमैहन ये चाह रहे हैं कि सेथ रॉलिंस और जो फिन बैलर का फ्यूड है वो अच्छे से बिल्ड हो money in the bank के शो के लिए, इसलिए चाह रहे थे थोड़ा और रूथलेस साइड दिखाई जाए फिन बैलर की, ताकि भाई वो एक्चुअल में एक लेजिट कॉम्पिटिटर लगे सेथ रॉलिंस के लिए और money in the bank के शो के अंदर इनका जो मैच है लगे कि हाँ फिन बैलर भी डिथ्रोन कर सकते हैं। That's why Vince ने चीज डिसाइड की, जो कि मेरे हिसाब से काफी पॉजिटिव चीज है। हाँ Ciampa versus Seth of course एक अच्छा मैच होता है, लेकिन देखो दूसरी तरफ चैंपा की विक्ट्री भी हो गई और सेथ रॉलिंस और जो फिन बैलर का मैच है वो भी अच्छे से बिल्ड हो गया। तो कहीं ना कहीं इस डिसीजन के अंदर मैं पूरे तरीके से विंस के साथ हूँ कि जो उन्होंने चेंजेस किए आखिर के तीस मिनट के अंदर वो एक्चुअल में कुछ कमाल के चेंजेस था और हमने फिन बैलर की जो ब्रूटल साइड है वो जरूर देखी आज मंडे नाइट रॉ के एडिशन के अंदर। अब चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। इस बार Rhea Ripley and Dominik Mysterio के बारे में जुड़ी है। अगर तुमने रिसेंटली रॉ का एडिशन देखा होगा, इसके बाद जो पूरा बीट डाउन वगैरह होता है, जजमेंट डे भी अपीयर शो पर होती है और यहाँ पर फिन बैलर वार्निंग देते हैं, रिया रिप्ली कुछ बातें करते हैं और डोमिनिक जब भी बोलने चलते हैं क्राउड की तरफ से मैसिव बू सुनाई देता है। अब देखो काफी फैंस का बिलीव था कि भैया इतनी तो बू तगड़ी हो नहीं सकते डोमिनिक को, I mean ठीक है न्यूक्लियर हीट वो जनरेट करते लेकिन इतना भी नहीं हो सकता जितना रिसेंटली मंडे नाइट रॉ में दिखाई दे गया। इसलिए फैंस का बिलीव था कि शायद ये जो चीज है वो डब्ल्यू डब्ल्यू ने फेक नॉइस या फिर फेक जो बूज है वो ऐड की है। लेकिन होता है कि रिसेंट टाइम में फैन जो है एक इस चीज को पूरे तरीके से क्लियर करने के लिए क्या करता हुआ नजर आया, वो एक वीडियो क्लिप अपलोड करता है वेन्यू की, जिसका स्क्रीनशॉट तुम लोग देख पा रहे हो। लेजिट जो क्राउड है वो उतने मैसिव वे में Dominik Mysterio को बुक कर रहा था। तो भैया सारी चीजें क्लियर हो चुकी है, कोई fake wake W W noise add नहीं करती है।
एक्चुअल में पता नहीं क्यों अचानक से जो ऑडियंस है वो डोमिनिक को इतनी तगड़े खुंदस निकाल रही है उस पर कि बेचारे को माइक पे बच्चे को बोलने ही नहीं देती है। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। इस बार ये यूट्यूब सेंसेशन लोगन पॉल के बारे में जुड़ी है, जिन्होंने रिसेंटली मंडे नाइट रॉ के अंदर किया comeback and out of nowhere announce किया अपनी money in the bank की एंट्री, यानी कि वो सरप्राइज एंट्री होंगे। टू बी ऑनेस्ट पहले मैं mitb लैडर मैच के लिए इस साल उतना एक्साइटेड नहीं था, लेकिन पता नहीं क्यों लोगन पॉल की एंट्री का मुझे लग रहा है एक्चुअल में मैच देखने लायक होने वाला है। वैसे पहले भी क्वालिटी मैच की अच्छी होती है, लेकिन फिर भी एक थोड़ी सी स्टार पावर मैं कहूंगा जरूर लोगन पॉल ने यहाँ पर ऐड की है। आ, मुझे पता है मुझे इसके कारण क्रिटिसिज्म जरूर मिलेगा कमेंट सेक्शन में, चलो वो बातें अलग है, लेकिन बात रही कि लोगन पॉल विक्ट्री हासिल कर पाएंगे या फिर नहीं, कि लोगन इस वाले मैच के अंदर जीत सकते हैं। तो देखो जो रिसेंट टाइम में न्यूज आई है सामने वो ये कि डब्ल्यू डब्ल्यू ने करीबन आज से तीन से चार दिन पहले ऑलरेडी जो अपना money in the bank का विनर है वो डिसाइड करके रखा है, वो लॉक करके रखा है। और जिन लोगों ने पता है लोगन पॉल के एडिशन की जो रूमर्स है वो आजकल से नहीं आ रहे हैं, बल्कि वो भी दो तीन हफ्तों पहले से आ रहे हैं कि वो वापस आएंगे और अपना एडिशन अनाउंस करेंगे money in the bank के शो के अंदर। तो बताया जा रहा है कि अगर डब्ल्यू डब्ल्यू ने सोचा होगा कि भैया लोगन पॉल भी वर्थी है, देखो वैसे भी पिछले हफ्ते तो अनाउंस हो ही चुकी थी ना लोगन पॉल की रिटर्न, यानी कि चांस कहीं ना कहीं तुम समझ सकते हो कि लोगन पॉल का भी कि money in the bank के लैडर मैच को जीत सकते हैं। इवन ये बताया जा रहा है डेमियन प्रीस्ट भी एक फेवरेबल नेम है, यानी कि लोगन पॉल की एंट्री अनाउंस होने के बाद LA Knight, Logan Paul and Damian Priest ये तीन फेवरेबल नेम्स हैं जो कि इस साल mister money in the bank के होल्डर बन सकते हैं। बाकी देखो आगे क्या होता है, मेरे हिसाब से लोगन पॉल भी टू बी ऑनेस्ट एक अच्छी चॉइस होने वाला है इस साल के money in the bank के विनर के लिए। I know आप लोग कहेंगे भैया एलए नाइट को तो क्या कहेगा, एलए नाइट को तो अच्छा अच्छा रिएक्शन मिल रहा है, वो क्यों नहीं जीतना चाहिए, उस पर भी आ रहा हूँ। एलए नाइट के अगर बारे में बात करते हैं तो एलए नाइट को भी रिसेंटली मंडे नाइट रॉ के एडिशन में एक बहुत अच्छा खासा मैसिव पॉप मिला। उन्होंने रोस्ट वगैरह भी आके किया हमारे लोगन पॉल और बाकी कॉम्पिटिटर्स को। उन्होंने कहा भैया चौदह साल और पंद्रह साल की लड़का लड़की के साथ में वीडियो बनाता है और अपने आप को मेगा स्टार कहता है, ये ले मेरा मैप, ये ले मेरा प्लान, मेरे हिसाब से चल तू भी मेगा स्टार बन जाएगा। अब देखो जो पूरे तरीके से रिएक्शन मिला एलए नाइट को इस रिसेंटली रॉ के एडिशन के अंदर, बताया जा रहा है डब्ल्यू डब्ल्यू मैनेजमेंट उससे बैक स्टेज के ऊपर बहुत ज्यादा खुश है और उन्हें देख के अच्छा लग रहा है किस तरीके से एलए नाइट को पुश देना चाह रहे थे और फाइनली पुश डिलीवर्ड हो रहा है और क्राउड उस चीज को सपोर्ट भी कर रही है। इसलिए भी फिलहाल काफी पॉजिटिव वाइब बनी हुई है एलए नाइट को लेकर बैक स्टेज के ऊपर। इसलिए अभी फिलहाल मैं कह रहा हूँ कि टॉप कंटेंडर वो है वैसे हमारे money in the bank को जीतने के लिए, लेकिन लोगन पॉल के आने के बाद कहीं ना कहीं बैक स्टेज के ऊपर हल्का सा डिवीजन हुआ है कि नहीं जीतना तो लोगन पॉल को भी चाहिए। अब चलो बढ़ते हैं आज की हमारी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी की तरफ। डब्ल्यू डब्ल्यू के समर स्लैम की इवेंट के बारे में जुड़ी है। I know तुम लोग money in the bank के लिए ऑलरेडी बहुत एक्साइटेड हो गए, ऊपर से ब्लड लाइन सिविल वॉर भी होगी, लेकिन बताया जा रहा है money in the bank के बाद समर स्लैम इससे भी बड़ा शो होने वाला है। इवन डब्ल्यू डब्ल्यू इसे रेसलमेनिया ही कंसीडर कर रही है। अब जो अपडेट है ये सामने जो बूजर की तरफ से आई, जो कि काफी ट्रस्टेड सोर्स है फॉर श्योर, उन्होंने ये बात रिवील की करंटली जो कंपनी है वो एक मल्टीमैन मैच करवाने के बारे में सोच रहे है और एक मल्टीमैन चैंपियनशिप मैच होने वाला है शो के ऊपर। बताया जा रहा है पॉसिबली हमारा जो पहले सिंगल्स मैच होने वाला था या फिर सिंगल टैग टीम एक्शन होने वाला था DIY versus Kevin Owens and Sami Zayn के बीच में, अब डब्ल्यू डब्ल्यू सोचे कि क्यों ना इस मैच के अंदर हम लोग मल्टीपल टैग टीम्स को ऐड कर ले और पॉसिबली दो और टैग टीम्स के नेम आ रहे हैं सामने जो कि इस मैच के अंदर एडिशन दे सकते हैं, यानी कि ओवरऑल एक multi man tag team championship match होने वाला है समर स्लैम के अंदर, जब केविन ओवेंस एंड सैमी ज़ेन अपनी चैंपियनशिप को डिफेंड करेंगे। चैंपा के ऑलरेडी रिटर्न हो चुके हैं, मोस्ट प्रोबेबली गार्गानो भी काफी जल्दी वापस आएंगे। मुझे लग रहा है स्ट्रीट प्रॉफिट्स एक टैग टीम हो सकती है and maybe LWO, मैं कंफर्म तो नहीं कह सकता हूँ, लेकिन ये कुछ मेरे हिसाब से भी फिलहाल डब्ल्यू डब्ल्यू चीजें करने के बारे में सोची कि प्रीटी डेडली के साथ में जो फ्यूड है वो शायद के का खत्म हो ही जाएगा जैसे उनका मैच होगा तीस तारीख को। बाकी देखते हैं क्या होता है समर स्लैम के प्रीमियम लाइव इवेंट के अंदर, लेकिन एक मल्टीमैन मैच मुझे लगता है एक सिंगल्स मैच से सौ गुना बेहतर होगा। भजर ज्यादा मस्त है यार मैच में। चलो by the way that is it for today video. अगर तुम्हें ये वाली वीडियो पसंद आई है, इस वाली वीडियो को नीचे लाइक कर देना एंड साथ ही में जो लोग चैनल के ऊपर न्यू है सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर देना चैनल को और बेल नोटिफिकेशन को भी कर देना ऑन। अब मैं तुमसे मिलता हूँ आगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर बहुत ज्यादा जल्दी। Till then bye bye, take care.